सोनाली अपने टिकटॉक वीडियो को लेकर काफी पॉपुलर थी। sonali phogat ने 2019 के हरियाणा चुनाव में बीजेपी उम्मीदवार के रूप में चुनाव लड़ा, लेकिन तत्कालीन कांग्रेस नेता कुलदीप बिश्नोई से हार गई। वो 2020 में रियलिटी शो बिग बॉस में भी दिखाई दी। बीजेपी नेता sonali phogat की मौत, जो कि पहले हार्ट अटैक बताई गई थी, पोस्टमार्टम रिपोर्ट में नया खुलासा हुआ है। रिपोर्ट की माने तो सोनाली के शरीर पर चोट के कई निशान मिले हैं। रिपोर्ट में साबित हुआ है कि किसी नुकीली चीज से कई बार वार किया गया है। इसके बाद गोआ पुलिस ने हत्या की धारा का केस दर्ज करते हुए सोनाली के पीए सुधीर सांगवान और उसके दोस्त सुखविंदर वासी को हत्या के आरोप में गिरफ्तार कर लिया। वहीं सोनाली के भाई का कहना है कि हत्या से पहले सोनाली का रेप किया गया था। सोनाली के भाई रिंकू ने कहा कि उसे गोवा ले जाना भी साजिश थी। रिंकू ने कहा रिंकू ने कहा कि गोवा में उसकी शूटिंग 24 अगस्त को होनी थी, लेकिन होटल की कमरे 21-22 अगस्त के लिए बुक किए गए थे। 22 अगस्त को सोनाली को उत्तरी गोवा के अंजुना के सेंट एंटोनी अस्पताल में मृत घोषित कर दिया गया, जहां खाना खाने के बाद बेचैनी महसूस होने पर उसे लाया गया था। पुलिस महानिरीक्षक ओमवीर सिंह बिश्नोई ने कहा, मृतक के भाई द्वारा दर्ज शिकायत के आधार पर अंजुना पुलिस स्टेशन में धारा 302 यानी कि हत्या के तहत प्राथमिकी दर्ज की गई। sonali phogat के भाई रिंकू ने कहा, हमने महसूस किया कि कुछ गड़बड़ है और वही बात सामने आई। अब तक हम चल रही जांच से संतुष्ट हैं, हम न्याय की मांग करते हैं। sonali phogat के दो निजी सहायक इस मामले में मुख्य संदिग्ध हैं, जैसा कि सोनाली के परिवार ने आरोप लगाया था। इन दोनों को गिरफ्तार कर लिया गया है। sonali phogat के भाई ने पहले दावा किया था कि तीन साल पहले sonali phogat का उनके एक सहयोगी ने यौन उत्पीड़न किया था, जिसने उनके खाने में कुछ मिलाया था और बाद में उन्हें ब्लैकमेल किया था। sonali phogat के परिवार के सदस्यों के अनुसार उन्हें उनके दो सहायकों द्वारा रात के खाने के लिए गोवा के कर्लीज में ले जाया गया था। उसे बताया गया कि हरियाणा का एक व्यक्ति कर्लीज में काम कर रहा है, जिससे वो उसे मिलाना चाहते हैं। रेस्तरा के मालिक एडविन नून्स ने पुष्टि की sonali phogat अपने सहायकों के साथ उनके रेस्तरा में गई, लेकिन कोई भी कर्मचारी उन्हें नहीं जानता था और वो किसी भी अन्य कस्टमर की तरह ही थे। प्रारंभिक रिपोर्ट में ये कहा गया कि sonali phogat का दिल का दौरा पड़ने से निधन हुआ। हालांकि उनके परिवार के सदस्यों ने कहा कि बयालीस वर्षीय बीजेपी नेता स्वस्थ और फिट थी और उन्हें दिल की कोई समस्या नहीं थी। उसने मरने से एक दिन पहले परिवार के सदस्यों को अपने फोन कॉल में कुछ गड़बड़ होने का संकेत दिया था। उनके परिवार ने दावा किया कि उसकी मृत्यु के बाद उसके हरियाणा फार्म हाउस से उसका कुछ सामान चोरी हो गया। रिंकू ढाका ने दावा किया कि सुधीर सांगवान ने उसकी बहन के राजनीतिक और एक्टिंग करियर को बर्बाद करने की धमकी दी थी और उनकी फोन, संपत्ति के रिकॉर्ड, एटीएम कार्ड और घर की चाबियां जब्त कर ली थी। उसकी मौत के बाद हरियाणा में उसके फार्म हाउस से सीसीटीवी कैमरे, लैपटॉप और अन्य गैजेट गायब हो गए हैं। सोनाली को कर्लीज रेस्टोरेंट में ड्रग्स दी गई थी या नहीं, तबीयत बिगड़ने पर उसे कर्लीज रेस्टोरेंट के लेडीज वॉशरूम में ले जाया गया या नहीं, ये सब जांच का विषय है। तफ्तीश चल रही है। परिजन के एफआईआर दर्ज न करने संबंधी आरोपों पर डीजीपी ने कहा कि पहले शिकायत को वेरीफाई किया गया, इसके बाद एफआईआर दर्ज की गई। एफआईआर के अनुसार आगे की जांच की जाएगी। गोवा पुलिस सुधीर सांगवान को लेकर रिजॉर्ट भी पहुंची। वहां पूछताछ में पता चला कि सोनाली, सुधीर और सुखविंदर ने वहां दो कमरे बुक किए थे। मंगलवार सुबह सात बजे सुधीर अपने कमरे से बाहर गया। रिजॉर्ट प्रबंधन के अनुसार सोनाली की मौत रिजॉर्ट में नहीं हुई, उसने अस्पताल ले जाते समय दम तोड़ा। इससे पहले गोवा में मौजूद सोनाली के जीजा अमन पुनिया ने आरोप लगाया कि सोनाली की मौत के बारह घंटे बाद तक सुधीर सांगवान उनका मोबाइल फोन इस्तेमाल करता रहा। जब उन्होंने गोवा पुलिस से पूछा सुधीर से सोनाली का मोबाइल फोन क्यों नहीं लिया गया, तो पुलिस अफसरों ने संतोषजनक जवाब नहीं दिया। अमन पुनिया के अनुसार सोमवार रात को सुधीर सांगवान ही सोनाली को करलीज रेस्टोरेंट लेकर गया। वहां सोनाली की तबीयत बिगड़ी तो सुधीर उसे लेकर तीन घंटे तक लेडीज वॉशरूम में बैठा रहा। वो सोनाली को तुरंत अस्पताल क्यों नहीं ले गया, इसकी जांच होनी चाहिए। सुधीर ने सोनाली के परिवार को उसकी मौत की खबर सुबह आठ बजे दी।